पे एक देश देख रहे हैं, ये देश है इक्वाडोर, और इक्वाडोर ने रूस के साथ एक बड़ा कांड कर डाला है। वैसे तो लैटिन अमेरिका का ये जो देश है, लैटिन अमेरिका में ज़्यादातर देशों के साथ कोशिश करता है रूस की दोस्ती बनी रहे, इसलिए क्योंकि ये अमेरिका के पड़ोसी हैं। पर यहाँ पर ना पहली बार ये देखने को मिल रहा है कि इक्वाडोर पंगा ले रहा है रूस से और एक ऐसा ऐलान कर दिया है जिसके बाद गुस्साए हुए रूस ने एक बड़ा ही जबरदस्त ऐलान किया है। और आपको बता दें, रूस ने भारत को ऑर्डर दिया कि आप हमें बनाना और पपाया का सप्लाई कीजिए, और भारत ने जहाज़ों में भर भर कर केले और पपीते भेज दिए हैं। अब क्या है मामला, इस वक्त बहुत ज़्यादा चर्चा में आया है ये मामला। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, खास तौर पर रूस Ukraine मामले में। और आपको बता दें, पुतिन यूएस के पहले पत्रकार को खुद इंटरव्यू दे रहे हैं करीब दो घंटे का, और इस चीज़ ने एक हलचल सी मचा दी है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सबसे पहले बात करें रूस Ukraine युद्ध की, तो रूस Ukraine युद्ध में ना कुछ चीजें देखने को मिली इतने दिनों बाद, और देखने को क्या मिल रही है कि रूस ने अपनी इकोनॉमी को बरकरार रखा है। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, फर्स्ट पोस्ट की रिपोर्ट कह रही है और आईएमएफ कह रहा है इस बात को कि रूस ने अपनी इकोनॉमी को बरकरार रखा हुआ है। आईएमएफ ने नोट किया कि रूसी इकोनॉमी बढ़ी है। इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, चाहे वो तेल का व्यापार हो या पहले से सोने की खरीद हो या फिर अफ्रीका में वैगनार ग्रुप के द्वारा बड़े जो सोने के खदान है, बिजनेस है, वो हो, बहुत सारी चीज़ें हैं। पर हाँ, रूस के ऊपर जिस तरीके से प्रभाव पड़ना चाहिए था वो प्रभाव पड़ता हुआ नहीं दिख रहा है। उल्टा अभी एक सनसनी हो गई है। और क्या सनसनी हो गई है तो आपको बता दें, ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये बड़े ही प्रखर पत्रकार माने जाते हैं अमेरिका के, और ये जब बोलते हैं तो बड़ी भीड़ लग जाती है, टकर कार्लसन। और इन्होंने एक बड़ा ही बयान दिया है और इस बयान के बाद चर्चा हो रही है इनकी भी और इनके पत्रकारिता की भी। दरअसल हुआ यह है कि इन्होंने पुतिन के इंटरव्यू लेने का दावा कर दिया है। फॉक्स न्यूज में ये पहले काम करते थे और चर्चित पत्रकार हैं राइट विंग के टकर कार्लसन।
इनका दावा है कि वे रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का इंटरव्यू लेंगे और फिलहाल वो रूस की राजधानी मॉस्को में है। उन्होंने कहा कि उन्हें इंटरव्यू की अनुमति भी मिल गई है। हालांकि कुछ जगहों पर यह दावा किया गया कि इंटरव्यू हो चुका है। रूसी रिपोर्टों में कहा गया कि साक्षात्कार पूरा हो गया है और लगभग दो घंटे से अधिक समय तक चला है। जल्द ही ये सामने आ जाएगा। हालांकि क्रेमलिन के प्रवक्ता हैं दमित्री पेस्कोव, इन्होंने भी कहा कि हाँ जी इंटरव्यू हो गया है और इसे रिलीज कर दिया जाएगा। कहा जा रहा है कि गुरुवार को ये प्रसारित हो सकती है, यानी कि आज प्रसारित हो सकती है। वैसे सबसे बड़ी बात यह है कि पेस्कोव ने ये कहा कि ज़्यादातर हम पश्चिमी मीडिया के ऊपर भरोसा नहीं करते हैं, लेकिन कार्लसन एक अलग रूप में है और एक अलग तरह के पत्रकार हैं, इसलिए हमने उनके साथ इस इंटरव्यू को किया है। अब देखना होगा कि इस इंटरव्यू में क्या है, लेकिन हाँ, ये इंटरव्यू धमाल मचाने वाला है। कहा जा रहा है दो घंटे से ज़्यादा का ये इंटरव्यू था। आपको बता दें, टकर को डोनाल्ड ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी का समर्थक माना जाता है। कहा जाता है कि ट्रंप ने कई फैसले टकर के प्रभाव में आकर लिए थे। टकर ने डोनाल्ड ट्रंप की हार के बाद फॉक्स चैनल पर एक वोटिंग मशीन कंपनी के खिलाफ एक अभियान चलाया था। कार्लसन ने अपनी खबर में दावा किया था कि राष्ट्रपति चुनाव में वोटिंग मशीन में गड़बड़ी हुई है। कंपनी ये मामला लेकर अदालत चली गई थी और वहां फॉक्स की हार हुई थी। करीब पैंसठ हजार करोड़ रुपए का जुर्माना देना पड़ा था। कंपनी को ये खासी मोटी चपत कार्लसन की वजह से लगी थी और इसके बाद कार्लसन को नौकरी से निकाल दिया गया था। खैर, जहां एक तरफ ये सारी चीजें चल रही है तो वहीं इस छोटे से देश ने ऐसा क्या पंगा ले लिया जिसके बाद रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन बुरी तरीके से भड़के। आपको बता दें, रूस ने भारत को ऑर्डर दिया कि आप हमें बनाना का सप्लाई करें, आप हमें पपाया का सप्लाई करें, और भारत ने वो शिपमेंट भी भेज दी। और जो रूसी कंपनी है जो इन एग्रीकल्चर के चीज़ों को देखती है, उस कंपनी का ये कहना है कि हम इंडियन बनाना को ज़्यादा खरीदेंगे और अपने रूसी मार्केट में भर देंगे। भारत पहले बनाना या पपाया ये तो बेचा नहीं करता था, न तो केले बेचता था और न ही पपीता बेचता था। पर इस बार रूस ने कहा है कि सारे फल वगैरह आप हमें बेचो, सेब भी बेचो और अमरूद भी बेचो, पपीता भी बेचो, केले भी बेचो। कारण क्या है? कारण है ये देश इक्वाडोर। पहले रूस इक्वाडोर से बनाना खरीदता था और आपको बता दें इक्वाडोर अच्छा खासा उत्पादन करता है केले का, दुनिया भर में केले का बढ़िया सप्लाई करता है। इनकी अर्थव्यवस्था में केला एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और इनके कुल उत्पादन का पांचवा हिस्सा तक खरीद लेता था रूस। रूस और इक्वाडोर के बीच में एक बढ़िया कोऑपरेशन भी था। जब महामारी फैली थी तब भी यहाँ पर देखने को मिला था कि इक्वाडोर को बहुत सारी मदद कथित तौर पर मिली थी रूस की तरफ से, और इक्वाडोर ने रूसी हथियार भी खरीदे। अब चूंकि ये जो पड़ोसी हैं अमेरिका के, और अमेरिका के पड़ोसियों के साथ रूस अच्छे रिश्ते बनाकर रखना चाहता है, तो रूस ने कुछ डिफेंस इक्विपमेंट बेचे भी इक्वाडोर को, पर अब वही चीज इसके लिए काल बनकर चली आई। आपको बता दें क्या हुआ है उस पर बात करेंगे, पर उससे पहले किस तरीके से नाराज हुआ रूस कि रूस ने सीधे सीधे सबसे पहले इनके केले पर बैन लगाया, और जब केले पर बैन लगाया ना तो लोग हंसने लगे। स्क्रीन पर आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं सोशल मीडिया का, जिसमें कहा गया कि देखो ये तो बड़ा हंसनी हंसी वाली चीज़ है कि रूस ने बनाना पे लगा दिया है बैन, और वहीं दूसरी तरफ उस पर भी ये कहा गया कि अब रूसी मार्केट ही खाली हो जाएगा, इनके सुपरमार्केट में अब केले भी नहीं दिखेंगे। पर आपको बता दूं यहाँ पर कि रूस 800 मिलियन डॉलर के केले खरीदता है हर साल इक्वाडोर से। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सारा लफड़ा शुरू कहाँ से हुआ है, इक्वाडोर के पास जो रूसी हथियार थे और हथियारों के कुछ टूटे फूटे पार्ट थे, उसको अमेरिका ने कहा है कि आप हमें बेच दो और हम आपको रिप्लेस कर देंगे। ये जो 200 मिलियन डॉलर के हथियार हैं इनको हम बदले में हम आपको अमेरिकी हथियार दे देंगे, और ये चीज़ इक्वाडोर ने मान ली है। इक्वाडोर के ऐसा मानने के बाद ही ये बैन लगाया गया है। अब जरा सोचिए 200 मिलियन डॉलर के हथियार के लिए 800 मिलियन डॉलर का सालाना नुकसान। हालांकि भारत के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि भारत को उसके मार्केट में जगह मिल रही है और अब भारत फल भी बेच पाएगा। पर हाँ, इक्वाडोर में स्थिति और भी ज़्यादा खराब होगी। आपको बता दें इक्वाडोर के अंदर खुद भी पूरी तरीके से सारी चीज़ें स्थिर नहीं है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं हिंसा कई बार भड़क उठता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इक्वाडोर के अंदर ठीक नहीं है। एक बार यहाँ पर मिलिट्री कूप भी हो चुका है, यानी कि सैन्य तख्ता पलट। खैर, यहाँ पर मदद के लिए रूस भारत की तरफ आया तो भारत ने भी रूस की मदद की है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।